हेलो सुडेंट्स होना पकरन जा रहे हैं कॉंटिनुटी दा स्तार में लेक्चर इदेच आपको कुछ क्वेश्चन्स करांगे NCRT दे एक्सरसाइस 5.1 दे ता आपको पढ़ दे हैं उन सेट्मेंट फाइंड ओल दा पॉइंट्स ओफ डिसकॉंटिनुटी ओफ एफ वेर एफ एस डिफाइंड बाइ ता क्वेश्चन नंबर सिक्स जड़ा ओधिच फंक्शन आप उन्हों ऐस तरह दिखता है यह तुसी सेट्मेंट देख सकते हैं बुक जो हुँन आपको इन्हों समझिए कि ऐस तरह दे क्वेश्चन की वेश्चन करांगे इस तो पहला आपको गाल कर चुक्यां कॉंटिनुटि आथा प्वाइं नाल भारे जो तुसी देखना चूनियों कॉंटिनुटि आप प्वाइं बारे तिसी आई बटन ते प्रेस करके देख सकते हूं कुछ वीडियोस अपनियां continuity आटा point दे हैगें जड़े question भी S exercise दे continuity आटा point दे पेश सेगे हुन अगे question अपने शुरू होगे थोड़ा जा next level दे ता अपन इदे चे continuity आटा point नहीं सिर्फ चेक कर सकते गेदे चे सारा आपनू देखना परेगा ता अपनू पता है function जड़ा x less than 2 वास्ते है x greater than 2 वास्ते है x is equal to 2 वास्ते है ता अपना होली होली यह दे कुछ cases बनावांगे नू ता उत्थे अपना continuity दे गल करांगे ता सब तो पहला case गल करांगे कि जदो x है जड़ा 2 तो छोट है अधे कोग पर लिखे x2 तो छोट है ता अपना function ओस time किनना है 2x plus 3 होन आपा गल करांगे जड़े आपा कुछ standard results लिखे सेगे जिमें कि everywhere continuous वाले और भी तुस्य आई बटन ते प्रेस करके देख सकते हो अपनी वीडियोस पही है ओ थे everywhere continuous function केड़े केड़े उना दा चार्ट अपा बनाया गए यथे है कि ये वाला जड़ा function है ये केड़ा function है polynomial function तो अपनू पता है कि polynomial function है जड़ा हो everywhere continuous होन दा है जिब polynomial function everywhere continuous है ये भी polynomial है तो इनू भी आपा की कवांगे कि this function is continuous for x less than 2 मतलब less than 2 वास्ते है continuous हो गया लिखनी आपा सिरफ wordings ही है जड़ी है कि standardized wordings है ठीक है और से तरह होना पगाल करिए x greater than 2 वास्ते second case है जड़ा तो इदे वास्ते function अपना 2x minus 3 है फिर same wording होगी कुँकि ये भी की है polynomial है अपा लिखांगे कि polynomial function दा सानों पता ही है कि everywhere continuous हुन दी है एस करके ये जड़ा function है ये भी continuous ही होएगा किदे लिख x greater than 2 लएगी तो ये तो हो गया 2 तो less 2 तो greater वास्ते हुन गल करांगे at x is equal to 2 ये होई है जड़ा अपना continuity at a point आपा चेक कर देए पहले left limit चेक करना लगिया limit x approaches to 2 negative f of x limit x approaches to 2 negative 2 negative मतब 2 तो छोटे वास्ते ता function ही choose होएगा 2x plus 3 और उस दो बाद direct limit पुट करांगे तैथे 2 into 2 4 हो जगा plus 3 कि ना हो गया 7 और दो बाद limit x approaches to 2 positive f of x is equal to limit x approaches to 2 positive 2 positive वास्ते function केड़ा होएगा जड़ा 2 तो बड़े वास्ते ये वाला 2x minus 3 जब दो देच आपा लिमेट पुट किती ता calculation करके कि ना आ गया 1 ता आपा देख लिया कि left limit ते right limit equal नहीं है गिया ये दा मतलब function जड़ा साड़ है और discontinuous है केड़े point ते 2 ते मतलब less than 2 वास्ते Continuous सी greater than 2 वास्ते Continuous सी but 2 ते की है discontinuous ता ऐस तरह ही question करने पहेंगे सारा अपानू left right उस point ते सारा check out करना पहेगा उन्हें ता graph देख देख दें आपा ता y is equal to x plus 3 मतलब ए वाला जड़ा function है एकेड़िया values वास्ते 2 ते 2 तो छोटियां ता मैं एथे कुछ values परतीयां उन्हें प्लोट करके एक line किचते उसते बाद एवाला जड़ा हैगा function 2x minus 3 एकेड़िया values वास्ते जड़ियां 2 तो वड़ियां values है ता मैं वड़ियां values परतीयां ता एक ग्राफ बन गया ता हुन आपकेड़िया तो ते जोट आपकेड़िया चेक किता तो ते आपकेड़िया पता है कि तो ते ऐस function ची पर नासेगा ता एक वैल्यू एदी 7 बट ए जड़ा ग्राफ है इथे तो ते अपना ग्राफ की है है यही नहीं कुछ value है नहीं 2 थे क्योंकि आपकेड़िया तो एदे च पर नहीं सकते से ता आपकेड़िया ग्राफ नहीं देखके कि left limit है जड़ी जोट आपके 2 negative तो आवांगी तो तो हैगी 7 जोट आपके 2 positive तो limit करड़ांगे इदर ले साइड तो 2 positive तो limit करड़ांगे तो हैगी अपने को ले 1 लेफ्ट लिमेट ते राइट लिमेट दोने ब्राबर नहीं है गिया किदा करके function अजड़ा discontinuous है at x is equal to 2 जिम्हें कि अपके अपके प्रूब भी किता है theoretical solutions ओके इस तो बात question कर दें आपके सेवंथ question तो उसे तरह है अपनों discontinuity वाले पॉइंट लब बन्नों किया है जिए कुछ हैगी है था ता statement आप रीट कर लिए वाली बुक चे तो टेकले हैगी है तब पहला case गल करांगे आपा जिवे होने ते portion बहुत जादा है तब पहला आपके गल करांगे खुद माइनस तिन थे फिर उस तो बाद गल कर से ने खुद कले तिन थे तो टोटल पांच cases अपनों नजरा रहे है तो इक करके case देख दें आपा पहला case है when x is less than minus 3 जदो x less than minus 3 है ता function एवाला होएगा modulus of x plus 3 तहुं इना बारे explain आपके में खरांगे यह अपा जो पहला results लिखे है और तुसी पुराणिया वीडियोस तो चेक कर सकते हूं आई बटन दे क्लिक करके ता उन्हानों देख दें आपके की में explain करना है ता यह जड़ा function है यह हैगा modulus function ज़़ा क्या अपनों पता है everywhere continuous हुन्द है एक ही है color 3 एक ही है constant function उन्हान अप तो उन्हें कले कले की सेगे continuous है एवरिवेर continuous हुने इन्हानों आपकी किता जोड़ता जोड़ता मतलब इन्हां तो बन गया एक sum function some function दे भी आपा गल कीती भी है पुराणी वीडियो से तो तो सी देख सकते हैं ता जहे एक अल्ला everywhere continuous है एक अल्ला everywhere continuous है तो उन्हानों जोड़के भी जड़ा function है वो भी की बनूगा continuous everywhere ठीक है ता अपनों तक की चाहिए सिरफ x less than minus 3 वास्ते जोड़ों ही everywhere continuous ही है ता फिर continuous for x less than minus 3 also एदे लिए भी continuous ही होएगा ता एस तो बात देख दें आपना है दा second case second case दे विच अपनों गल करनी भाएगी when x is greater than 3 ता हुन तोसी statement नों थोटा जागे रखना हो दे क्योंकि अपना page change हो चुक्क है x greater than 3 वास्ते अपने को लिए function a वान्द है 6x plus 2 एक ही है polynomial function polynomial function आपनों पता है everywhere continuous हुन दा है एदा मतलब जे everywhere continuous है फिर x greater than 3 लिखता होगा ही होगा ठीक है यह भी अपना थर्ड केस जदो x जड़ा minus 3 तो वड़ा है ते 3 तो छोट है तब function आपा चूज कर ले माइनस 2x question चो देखके minus 2x भी की है एक polynomial function है polynomial function की हुन दा है everywhere continuous function जे everywhere continuous है तब फिर x इंटर्वल वास्तेता हो गई होगा इन्हों आप लिखता कि function is continuous for this interval also हुन रही गल यह ता पर गल किते सीगी कुछ वड़े इंटर्वस वास्ते हुन आपको कुछ points से गल करनी भूगी क्योंकि आपनों जड़ी function जो define किता हो minus 3 देखक पर थोड़ा saturate करने है ता हुन आपक continuity चेक करांगे add x is equal to minus 3 limit x approaches to minus 3 negative f of x इते function चूज कर लिया minus 3 negative दे according फिर limit पर ही ता minus 3 दा modulus plus 3 calculation करके आगया 6 उसतों बाद right limit करन लगया minus 3 दे function चूज हो गया limit पर क्या गया 6 फिर function खुद minus 3 पर या यह आपको देखने statement चो देख देखके ते आन रखने कि की देज परने ता यह जो तो आपको देख परता statement चो देखके यह बन गया 6 ता देख ले आपको लेफ्ट लेमेट दी वैल्यू राइट लेमेट दी वैल्यू ते function दी वैल्यू एट माइनस 3 इन नहीं गिनी आगे हैं 6 ता पर कहसके नहीं कि function जड़ा एक continuous है एट x is equal to minus 3 थे उस्तो बाद function आपा जड़ा देख्या है यह 3 थे भी saturate कार रहा है तो 3 थे भी continuity चेक करनी भोगी तो हुन आपको गल कर देए limit x approaches to 3 negative f of x limit x approaches to 3 negative 3 negative भास थे function अपना choose हो रहे है minus 2x ता limit पर ही थे value आगी minus 6 उस्तो बाद limit x approaches to 3 positive 3 positive थे according यह function select होंदा है limit पर ही value आगी 20 ता left limit थे right limit थे प्राबर आई है नहीं एदा मतलब की है function sada की है discontinuous है at x is equal to 3 ता जो सानु statement देती सी सारे की ते ही continuous ही बट सिरफ 3 ते ही discontinuous है होना पैदा देखने हा graph होने दा graph हो आप एक और ही नजर मार रहे है ता कुछ values में पर ही यह होदी limit थे according की जड़ी है जड़ी है values जड़े भी functions पर ही आजासके जसी ता यह वाले जड़ा graph है इनना portion यह तो बी तक दा यह हैगा modulus of x प्लस जड़ा ठेक है औस तो बाद b तो c वाला जड़ा portion है यह हैगा अपना minus 2x वाला जो अपनों define केता है जड़ी है जड़ी है values एदेज पर ही आजासके दें सी तब परन्तो बाद ए ग्राफ बन गया औस तो बाद d तो e वाला graph है जड़ा वो हैगा 6x प्ल continuous नजर आ रहे है बट थोड़ा जब होर आपनों keenly watch करना पहेगा जिमें कि इत्थे देखिए माइनस 3 ते माइनस 3 ते जड़ा कोई break नहीं है कि यह मतलब माइनस 3 ते continuous ही है ठीक है अपनों चेक करिए 3 ते जो आपनों देखिया देखो 3 ते graph दे विच की एक gap है अपनों प दे लेफ्ट साइड तो आप आए तो अथे limit दी value बानने से माइनस 6 जो दो इत्री नों प्रोस कीता मतलब 3 positive वास्ते यह जाना पहेगा 3 positive वास्ते जो आप आए देखोले आए तो अपनी limit दी value के नहीं बानने है 20 जड़ा कि अपा theoretical portion चे देखिया है कि left limit से की minus 6 और right limit के न तो क्या discontinuous at this point और आप देखने है next question question number 8 question number 8 दे विच statement आपने को लेवाली देखती भी है तो पहला आप आनू तो कि मोडूलस देता है तो मोडूलस देको रेफिनेशन आप रिवाइस करिए जड़ी की plus 1 चाहिए जोड़ी है मॉडूलस ऑफ एक्स की में लिख्या जान दा कि जे एकस ग्रेटर दन जीरो ए ता उनों तुसी एनों की लिखोंगे x जे x less than 0 है तो मोडूफ एकस दी वैलू की लिखंगे minus x जोदो x 0 है तो मोडूफ एकस दी वैलू की है zero एता है कि मोडूलस दी definition यह होना आपा इस question ची use करांगे question नो थोड़ा of the coding set कर लांगे आपा ओ देखो किस तरह इत्थे उन्हें क्यासी function एवाला तुसी choose करना है जदो x 0 दे बराबर नहीं हैगा मतलब जदो x 0 दे बराबर नहीं है मतलब कि x 0 0 तो छोटा है उदों यह है use करो जदो x 0 दो बड़ा है उदों यह है use करो बट 0 ते यह है function दी वैल्यू ए रहेगी तो होना अपा गल कर दें इससे नों आपा ब्रेक करन लगें तो जदो x greater than 0 है x greater than 0 वास्तिया देखो अपा की लिखे है modulus दी वैल्यू के नियांदी है x अपा numerator की लिखे है x यह दी जगा थे denominator नों उसे तरह यह x रहन देता है फिर असी function च एक्स less than 0 वास्तिया देखने लगें अभी एदा की करने है तो यह नों अपा modulus of x नों की लिखे है दे माइनस x क्योंकि सानों definition है दस्या है कि जोदो x 0 तो चोटा है तो modulus of x नों तुसी minus x लिखांगे ता numerator चेंज़े हो रही है देखो minus x आगया denominator सेम ही है यह x is equal to 0 थे तास यह copy किता है तेरे चे कोई चेंज नहीं होने दू बाद x 0 x कटे आगया यह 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 सेम आगया यह कटके आगया minus 1 condition सेम है यह यह 0 वाला copy paste ही किता थी तो होना आपा देखांगे केड़े केड़े cases बन दे है ताप आपन देख रहे है थी कि greater than 0 less than 0 थे खुद 0 थे यह अपने 3 cases बन दे है ता पहला गल करिए when x is greater than 0 greater than 0 वास्ते function देखो केड़ा बन है 1 1 की यह constant function constant function आपनों पता है कि constant function everywhere continuous हुन दे है इस करके जड़ा function everywhere continuous है ता फिर x greater than 0 ले ता continuous होएगा ही होएगा second case when x is less than 0 less than 0 वास्ते function की यह सटा minus 1 ता यह भी minus 1 की यह constant function constant function की हुन दे है everywhere continuous यह दा मतलब यह है less than 0 वास्ते भी continuous होएगा ही होएगा क्योंकि जड़ा everywhere continuous है ता फिर less than 0 थे उन्हों continuous होन तो कौन डोग सकता है और दो बात गल करिए third case दी at x is equal to 0 क्यों x is equal to 0 थे गल कर रहे हैं आपा because less than 0 greater than 0 थे function साड़ा बदल दे है saturate हो रहे है ते गल करनी साड़े वास्ते compulsory है ता left limit करने लगे हैं 0 negative थे function choose हो गया minus 1 क्योंकि 0 negative थे minus 1 है पर यह कुछ नहीं जाना ता है कुल मिला कि minus 1 ही आजेगा और दो बात right limit करने लगे हैं 0 थे ता function choose हो गया 0 positive थे देख लो तुसी 1 लिमिट पर आंगे ता 1 था 1 नहीं रह जुगा ता left limit थे right limit दोने की आगी हैं unequal ब्राबर नहीं आई हैं ता यह दा मतलब function साड़ा discontinuous है tax is equal to 0 बाकि सब की थे continuous ही थे गा पर देख सकते हैं पहले दो cases but 0 थे की है discontinuous ओके now let's see the graph ग्राफ अपैदा बनाया ता एक यह ग्राफ बने हैं एक यह वाली line बनी है ते क्योंकि 0 थे value कि नहीं है सानों सिक्ट ली किया गया उपर कि 0 थे value 0 थे थे dark हारता हुआ होना पर देख सकते हैं कि एदर 0 थे less वाली है values थे function साड़ा continuous है एदर भी कोई दिक्कत नहीं graph बड़ा आरामना continuous चाल दिया है एही आपा थेरी जो पर पढ़के आया है ओके next question देखने होना आपा next question is question number 9 statement भी को री अची तरह रीड कर लो ता पहला case देखिए आपा when x is less than 0 x less than 0 वास्ते function साड़ा है x by modulus of x उपर वाले function जो आपा कल्ले नो देखिए ता है इन्हों कहने आपा polynomial function नीचे वाले नों देखिए ता इन्हों बोल दे मोडूलस function एक दोने function है जड़े polynomial function भी एवरिवेर कॉंटिनूस दी काटागरी चानद है तो यह मोडूलस function भी एवरिवेर कॉंटिनूस दी काटागरी चानद है जो दो दो functions नों आप डिवाइड कर देया तो ओक एड़ा function बन जानदा है यह आपकिता भी है तो सिदेख सकते हैं यह बटन नों प्रेस करके कि इदा नाम की सेगा कोशन function आपकिता से अलजबरा ओफ फंक्शन से वेचे ठेक है ता इन्हां दोने नों डिवाइड करके बन गया एक कोशन function इत दोने एवरिवेर कॉंटिनूस से के ता जदो इन्हां नों डिवाइड करांगे ता एवी की बनूगा continuous function बटे ते आनक नहीं थे कि denominator 0 नहीं होना चाहिएदा ते 0 हो भी नहीं दिया क्योंकि अपका गल कीदी कर रहे हैं less than 0 वास्ते मतलब 0 तो left वास्ते गल कर रहे हैं ता left वास्ते यह दोने जड़े function है because एवी everywhere स continuous ही ता दोना नों डिवाइड करके यह बड़े अराम नाल अपा बोल सकने हैं कि यह continuous ही बनेगा quotient function जदो x less than 0 है next case 2 when x is greater than 0 ता greater than 0 वास्ते अपनों नहीं क्या है कि function दोड़ा की है minus 1 ता minus 1 के डी category जानद है constant function दी category तो constant function अपनों पता ही है everywhere continuous होंदे है यह जड़ा function है जह everywhere continuous है ता फिर x greater than 0 लेता होएगा ही होएगा next आपनों गल करनी पहेगी at x is equal to 0 ते क्योंकि सद्धा function 0 ते saturate हो रहे है ता यह अपना point आ गया जड़े आपना गल कर दे होंदे है continuity at a point वाली ता पहला limit चेक कर यह 0 negative ते function चूज हो गया इथे थोड़ा ते आनल देखो x by minus x क्योंकि 0 negative मतलब 0 तो छोटी value जदो 0 तो छोटी value होंदी है तो mode x नूँ अपना definition चे देखे है कि लिखे दें minus x ओके इना नूँ कट्या किया गया minus 1 then limit x approaches to 0 positive 0 positive वास्ते function अपना minus 1 है limit दा कोई असर नहीं तो मतलब minus 1 नहीं रहेगी solve करके function चे 0 पर रहा किते पर आंगे इथे क्योंकि इथे ही अपनों permission है 0 पर आंदी तो किन आगे minus 1 तिनने ही values minus 1 आगे है left limit दी right limit दी ते function दी value 0 ते तो अपनों पुछा किसी होने कि discontinuity वाले point लिखो और अपना function तक है discontinuous है ही नहीं तो अपना बोल सकते हैं कि function has no point of discontinuity इस तो बाद आप एदा graph देख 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 ग्राफ x less than 0 वास्ते ठीका जी एथो तक बन गया graph और दो बाद x greater than or equal to 0 वास्ते graph यह वाला बन गया मतलब graph किते भी टुटे आनीगा graph लगातार ही चल रहे है एदा मतलब कि function किते भी discontinuous होंदे chances ही है नहीं एही अपना थेरीच कहके आई हैं एही अपना इते graph देख रहे हैं तो function has no point of discontinuity जैस तो बाद आपना next question कर दें है नेक्स question है question number 10 statement पाढ़लो अच्छी तरह यह वाली statement है ता अपने कोले cases की बन दे है 1 तो वड़े वास्ते 1 तो छोटे वास्ते function है ते 1 ते तिन cases बन दे अपने कोले तो पहला गल कर लगया when x greater than 1 तो function केड़ा greater than 1 वास्ते x plus 1 जैड़ा की polynomial है polynomial everywhere continuous है जी everywhere continuous है तो फिर x greater than 1 ले भी continuous होएगा ही होएगा next when x is less than 1 less than 1 वास्ते function अपना x square plus 1 यह वी की है polynomial फिरो ही लाईना polynomial is everywhere continuous therefore it is continuous for x less than 1 जैड़ everywhere continuous है ता फिर छोटे इंटरवल ली continuous होंतो अनूं कोई रोकी नहीं सकता अगे खाल करांगे at x is equal to 1 ता इथी left limit करना लग गया 1 negative function select हो गया 1 negative दे according limit पर ही किन्नी आगी 2 फिर right limit करना लग गया function select हो गया right limit दे according x plus 1 limit दी value आगी calculation करके 2 और दो बाद function जो 1 पर लग गया इदे पर रहा जाएगा त्यान रखना है function से ही choose करना है आपा 1 plus 1 हो भी आगया 2 ता left limit right limit दे function दी value at x is equal to 1 तिनने की आगी आगी है 2 ता एदा मतलब function है जड़ा continuous है at x is equal to 2 ते overall किते भी discontinuity नहीं नज़र आई ता अपा लिखांगे at the end of the question function has no point of discontinuity okay now let's see the graph of this function जब आप इन्हों recognize करिए यह वाला जड़ा portion है यह हैगा x plus 1 ते थे ता y हुंद है ता यह दा graph x greater than equal to 1 वास्ते की बनेगा state line जड़ियें के कुछ values परके तुसी बना सकते हैं और दुबाद यह हैगा y is equal to x square plus 1 तो कितर f of x y हुंद है न ता यह अपना हैगा upward parabola बर upward parabola इन्ह values वास्ते है तो जड़ों में draw केता यह upward parabola है बट इतु तक ही बना सकते हैं क्योंकि x less than 1 वाल यह values यह रिच पर नहीं है आपा पूरा graph देखिया तो इधर graph दे कोई problem नहीं इधर कोई problem नहीं सिर्फ 1 ते थोड़ा जा आपनों doubt सेगा तो 1 ते आपा चेक तब बनते भी अपना graph किते तूटता रहा नहीं तैदा मतलब function की है overall ही continuous है अपा कैस करें कि function has no point of discontinuity जिवें कि अपा उपर भी चेक कर चुकिया है थैंक यू फर वाचिंग